दोस्तों आजकल भी हर कोई अपने एंड्रॉयड डिवाइस के ऊपर offline games खेलना तो पसंद करता ही है और इसी में आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसे मजेदार top 5 new offline Android games लेके आया हूं, जिनका साइज 100 MB से कम होने की वजह से आप 1 GB या 2 GB वाले एंड्रॉयड डिवाइस पर भी इन सारे गेम्स को इजीली प्ले कर सकते हो। और तो और ये सारे गेम्स ऑफलाइन होने की वजह से आप बिना इंटरनेट कनेक्शन के इस गेम को आसानी से अपने एंड्रॉयड डिवाइस पर खेल पाओगे। तो दोस्तों इन्हीं मजेदार गेम्स के बारे में जानने से पहले फटाफट वीडियो को लाइक कर लो और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 200 लाइक्स का। साथ ही अगर आप चैनल पे नए हो और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑल पे कर लीजिएगा, जिससे फ्यूचर में आने वाले एंड्रॉइड गेम से रिलेटेड अपडेट्स को आप मिस नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों बिना देरी के चलिए इस मजेदार top 5 new offline Android games की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं BiBi World game से। दोस्तों BiBi World एक बहुत ही शानदार ऑफलाइन और online action adventure arcade style का गेम है, जिसके अंदर आपको फॉल गाइस का ही मोबाइल वर्जन गेम प्ले देखने को मिल जाएगा। साथ ही बात करें इसके गेम प्ले की तो इसमें आपको चार अलग अलग तरह के गेम प्ले मोड्स खेलने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको रेस रॉयल से लेकर रॉकेट अरीना, फुटबॉल, कार जैसे अलग अलग तरह के गेम प्ले मोड्स खेलने को मिलेंगे, जिन्हें आप अपनी चॉइस के हिसाब से आसानी से खेल सकते हो। और इस गेम के ऑफलाइन मोड में आप NPC के साथ बहुत सारे अलग अलग तरह की रेसें कंप्लीट करने को मिलेगा। और अगर आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक ऑनलाइन गेम खेलना चाहते हो तो ये गेम आपके लिए एक अच्छी चॉइस हो सकेगी, जिसमें आपको फॉल गाइस का ही जैसा सिमिलर अलग अलग तरह के ऑब्स्टिकल मिशंस कंप्लीट करने को मिल जाते हैं। और तो और बात करें इस गेम के कंट्रोल्स बटन की तो बहुत ही ज़्यादा कम कंट्रोल बटन होने की वजह से इस गेम को खेलते वक्त आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली है। तो गाइस ओवरऑल बात करें तो कम साइज का साइज होने के साथ ही इसमें आपको ठीक ठाक बहुत ही मज़ेदार ग्राफिक देखने को मिलेंगे, जिसे आप प्ले स्टोर पर जाकर आसानी से अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर डाउनलोड करके एंजॉय कर सकते हो। गाइस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगले गेम का नाम है Project Drift 2.0। दोस्तों Project Drift 2.0 एक बहुत ही शानदार 3D offline drift racing game है, जिसके अंदर आपको अलग अलग जगहों पर जाकर बहुत सारी ड्रिफ्ट रेस करने को तो मिलेगा ही। साथ ही साथ रेसिंग गेम होने की वजह से बाकी सारे रेसिंग गेम के जैसे ही इस गेम में आपको अपने लेवल को अपग्रेड करके बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की व्हीकल परचेज करने के अलावा अलग अलग तरह के लेवल्स को भी अनलॉक करना पड़ता है और जितनी अच्छी तरह से आप लेवल्स को कंप्लीट करोगे उतने ही ज़्यादा मनी को अर्न करके आप आगे के लेवल्स के लिए बहुत सारी व्हीकल्स को इस गेम में परचेज करने के साथ ही अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। और तो और बात करें इस गेम के कंट्रोल्स बटन की, तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल कंट्रोल्स बटन होने की वजह से आपको कार चलाते वक्त किसी भी तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी और आप आसानी से इस गेम को अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर खेल पाओगे। तो दोस्तों ओवरऑल बात करूँ तो 100 MB से कम साइज होने के साथ ही इस गेम में आपको बहुत ही मजेदार 3D graphic देखने को मिल जाते हैं, जिसे आप प्ले स्टोर पर जाकर आसानी से अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर ऑफलाइन एंजॉय कर सकते हो। गाइस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अगले गेम का नाम है तकाशी निंजा वॉरियर समुराई। दोस्तों ये एक बहुत ही शानदार 3D open world RPG game है, जिसके अंदर आपको एक निंजा का रोल प्ले करके बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमी से फाइट करने को तो मिलता ही है। और तो और इसमें आपको बहुत सारे निंजा वॉरियर के अलावा बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के समुराई के साथ भी फाइट करने को मिलेगा, जिनके साथ फाइट करने के लिए आप कटाना से लेकर अलग अलग तरह के वेपन का इस्तेमाल भी इस गेम के अंदर कर पाते हो। साथ ही जैसे जैसे आप इस गेम के लेवल को कंप्लीट करोगे आपकी डिफिकल्टीज भी इस गेम के अंदर बढ़ती जाएगी और आगे के लेवल्स को कंप्लीट करने के लिए इस गेम में आपको अपने प्लेयर को कस्टमाइज करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें आप अलग अलग तरह की स्पेशल एबिलिटी भी आसानी से इस गेम के अंदर अनलॉक करके आगे के लेवल्स में इस्तेमाल में ले सकते हो। तो दोस्तों ओवरऑल बात करूँ तो 80 MB का साइज होने के साथ ही इस गेम में आपको काफी मजेदार 3D graphic देखने को मिल जाते हैं, जिसे आप प्ले स्टोर पर जाकर आसानी से अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर एंजॉय कर सकते हो। गाइस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अगले ऑफलाइन गेम का नाम है आयरन एवेंजर ओरिजिन RPG। दोस्तों आयरन एवेंजर ओरिजिन एक बहुत ही शानदार आयरन मैन टाइप का ओपन वर्ल्ड गेम है, जिसके अंदर आपको आयरन मैन का रोल प्ले करके इस गेम में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लेवल्स को तो कंप्लीट करने को मिलेगा ही, साथ ही आयरन मैन का सूट का इस्तेमाल करके आप इस गेम में अलग अलग तरह के रोबोट से लेकर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमीज के साथ फाइट भी कर सकते हो और उनसे फाइट करने के लिए आपको बहुत सारी पावर्स के ऑप्शन भी इस गेम में दिए गए हैं, जिन्हें आप अपने लेवल को अपग्रेड करके आसानी से अनलॉक कर पाते हो। और तो और बात करें इसके एनवायरनमेंट की, तो इसमें आपको फ्यूचरिस्टिक एनवायरनमेंट देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको बहुत सारे रोबोट देखने के अलावा कुछ मजेदार एनिमीज भी देखने को मिलेंगे। और बात करें इस गेम के कंट्रोल्स बटन की, बहुत ही कम बटन होने के साथ ही इस गेम को खेलते वक्त आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली है और 100 MB से कम साइज होने की वजह से इस गेम में आपको ठीक ठाक 3D graphics तो देखने को मिलेंगे ही। साथ ही ऑफलाइन गेम होने की वजह से इस गेम को आप आसानी से प्ले स्टोर पर जाकर अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर एंजॉय कर सकते हो।
गाइस वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आज के आखिरी गेम का नाम है स्कैरी डॉल गेम। दोस्तों स्कैरी डॉल एक बहुत ही शानदार 3D open world horror game है जिसके अंदर हमारा कैरेक्टर एक घर के अंदर फंस जाता है और उस घर के अंदर आपको एक स्कैरी टाइप की डॉल देखने को मिलेगी जिसके पास कुछ खतरनाक हॉरर पावर्स होगी और आपको उस डॉल से बचने के लिए इस गेम में बहुत सारे अलग अलग तरह के टास्क कंप्लीट करने को मिलेगा और जितने फास्ट तरीके से आप उन सारे टास्क को कंप्लीट करते हो उतने ही ज़्यादा फास्ट तरीके से आप घर से आसानी से एस्केप कर पाते हो। इसके अलावा बात करें इस गेम के कंट्रोल्स की तो बहुत ही कम बटन्स और बहुत ही सिंपल कंट्रोल्स होने की वजह से इस गेम को खेलते वक्त आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली है। तो दोस्तों ओवरऑल बात करें तो 94 MB का साइज होने के साथ ही इसमें आपको ठीक ठाक 3D graphic देखने को मिलेंगे। साथ ही ऑफलाइन गेम होने की वजह से आपको इस गेम को खेलते वक्त किसी भी तरह की इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप आसानी से प्ले स्टोर पर जाकर इस गेम को अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर डाउनलोड करके एंजॉय कर सकोगे। तो गाइस ये थे कुछ मज़ेदार top 5 new offline Android games जिनका साइज़ आपको 100 MB से कम देखने को मिला होगा, जिन्हें आप आसानी से अपने एंड्रॉयड डिवाइस पर एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑल पे कर लीजिएगा, जिससे फ्यूचर में आने वाले गेम से रिलेटेड अपडेट्स को आप मिस नहीं कर पाओगे। और कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इनमें से कौन सा गेम पसंद आया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बाय।